Hello everyone, welcome to Padhliya. Padhliya में हमने प्रीवियस लेक्चर में Linear Algebra में देखा था कि हमने System of equations को किस तरह से सॉल्विंग करना है, उसका फिजिकल एस्पेक्ट क्या है, उसकी ज्योमेट्री कैसी है, उसके सॉल्यूशन कैसे हैं, वो सारी चीज़ें हमने देख ली थी। अब यहाँ पर हम कुछ क्वेश्चंस लेंगे जो काफ़ी ट्रिकी हैं, जिनमें हो सकता है आप उलझ रहे हो, तो हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। छः से सात क्वेश्चंस हैं, इनको सॉल्व करेंगे। और जनरली इनमें जब आप previous year सॉल्व करना शुरू करते हैं तो जनरली इन क्वेश्चंस में प्रॉब्लम आती है मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को। तो प्रॉब्लम ना आए तो इसके लिए एक हम पूरा ही प्रॉब्लम सॉल्विंग हमने ले लिया है System of equations का। तो System of equations को थोड़ा सा हम आपको हल्का सा आपको यहाँ पर हम नोटिस करवाते हैं क्या है क्या नहीं है, इसके बाद हम इस सेशन को शुरू करते हैं, राइट। तो यहाँ देखिए क्या है, थोड़ा सा यहाँ समझ लेते हैं क्या क्या है। हमने दो तरह की कैटेगरीज पढ़ी थी बच्चे। एक पढ़ा था हमने ए एक्स बराबर जीरो, क्लियर है इतना बात। ए एक्स बराबर जीरो का मतलब क्या हुआ, ये एक होमोजीनियस इक्वेशन था, ये हमने देखा था। थोड़ा सा हम पहले समझाएंगे आपको, इसके बाद हम प्रॉब्लम शुरू करेंगे। ये होमोजीनियस इक्वेशन था, क्लियर। ये होमोजीनियस इक्वेशन, इसमें दो तरह के सॉल्यूशन बने थे। एक यूनिक सॉल्यूशन था जिसको हमने बोला था ट्रिवियल सॉल्यूशन। हम पूरी टर्मिनोलॉजी एक बार बता देते हैं, इसके बाद हम शुरू करते हैं, जिससे कि बार-बार आपको कॉपी ना पलटना पड़े। और यहां पर था इनफाइनाइट सॉल्यूशन, क्लियर है इतना बात। तो दो तरह के सॉल्यूशन देखे थे, unique solution is a trivial solution, infinite solution is a non trivial solution, ये देख लिया था। और इनका कनेक्शन किससे जुड़ा हुआ था, ये सारी हमने घटनाएं आपको बताई थी कि यहां पर क्या होगा, determinant A equal to zero, clear. And अगर determinant A equal to zero, इसका मतलब क्या हुआ, रैंक ऑफ ए बराबर नंबर ऑफ वेरिएबल्स से लेस होगी। क्लियर है इतना बात। अब यहां देखो, यहां क्या था, determinant A, determinant A is not equal to zero, तो यहां क्या था, आर ए बराबर एन के था। क्लियर। ये दो तरह की चीजें हमने देखी थी ए एक्स बराबर जीरो में। तो ए एक्स बराबर जीरो में ये यूनिक सॉल्यूशन था, ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन था। ए क्या था, ए था A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. हमने थ्री क्रॉस थ्री ले लिया, वरना एन क्रॉस एन के लिए भी था ये।
क्लियर है इतना बात? अब देखो यहां बच्चे, और x क्या था, x यहां पर एक कॉलम में था, तो कॉलम में हम कुछ भी ले सकते हैं, x1, x2, x3, column matrix है। इसके अलावा जीरो एक नल मैट्रिक्स था, तो ये कोई इफेक्ट नहीं डाल रहा था, इसीलिए यहां पर नो सॉल्यूशन की कंडीशन हमने नहीं ली थी। इतना हमने देखा था x बराबर जीरो में। अब ये क्वेश्चन को पढ़ो, क्या है क्वेश्चन देखो, if the following system has non trivial solution. Non trivial means, यहां पर देखो मैं मार्क करूंगा और अपने आप तुम्हारी थ्योरी अपने आप विजुलाइज आ जाएगी। ये आ गया हमारा पोर्शन, ये पूरा ये पोर्शन क्या है, नॉन ट्रिवियलिटी का। इसका मतलब क्या है, रैंक के less than number of variable, that's means इसका डिटर्मिनेंट किसके बराबर होना चाहिए, जीरो के बराबर होना चाहिए। तो ये इक्वेशंस जो लिखी हैं इनके कोफिशिएंट का अगर मैं डिटर्मिनेंट ले लूं और बराबर जीरो के कर दूं तो ये हमें कंडीशन मिल जाएगी, और यही कंडीशन हमें दिखाना है कि किस तरह की कंडीशन ये इक्वेशंस होल्ड करेंगी, राइट। तो चलिए अब यहां पर हम देखना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मैट्रिक्स को लिख लेते हैं अब डायरेक्ट। तो A बराबर क्या होगा बच्चा, यहां देखो P Q R Q R P R P Q, this is the three cross three matrix, यही दिया गया है। अब हम इसका बच्चा डिटर्मिनेंट निकालेंगे। देखो चलो डिटर्मिनेंट करते हैं। तो डिटर्मिनेंट क्या होगा, बहुत आहिस्ता से आराम से करेंगे क्वेश्चंस। तो यहां देखो, if this matrix have a non trivial solution, तब तक आप लोग लिख लीजिए इसको। तो इसमें क्या होगा कि determinant A equivalent to zero. इसका मतलब ये हुआ कि जब भी नॉन ट्रिवियलिटी की बात की जाएगी तो हमेशा डिटर्मिनेंट किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा। तो रख देते हैं बच्चा जीरो। अब देखो यहां पर बहुत आराम से करेंगे इक्वेशन को, P Q R Q R P R P Q बराबर जीरो। तो यहां पर अब हम क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट की कुछ प्रॉपर्टीज लगाएंगे और इसको सिंपल करेंगे। हम क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट की यूजिंग सम प्रॉपर्टीज। तो यहां पर कैसे करेंगे, देखो यहां पर, यहां सम, समझ में आएगा भी। तो हमने क्या किया, C1 changing to C1 plus C2 plus C3। हमने क्या किया, C1 C2 C3 को ऐड कर दिया। जब ऐड किया तो now this determinant अब देखो क्या हो जाएगा, P plus Q plus R, P plus Q plus R, and this is Q, this is R, P plus Q plus R, this is R, this is P, this is P plus Q plus R, this is P and this is Q, this is three cross three बराबर जीरो, ये आ गया। अब देखो यहां पर एक कॉलम में कॉमन आ रहा है, तो डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी यहां पर इस्तेमाल की और कॉमन निकाल लिया। तो कॉमन क्या आया है, P plus Q plus R and this one Q R one R P one P Q. Clear, ये आ गया। और बराबर किसके हैं, जीरो के। अब यहां पर क्या किया देखो, अब यहां पर हमने पी क्यू आर को कॉमन निकाल लिया, यहां पर निकाल लेते हैं। देखो P plus Q plus R ये कॉमन है। अब क्या करो देखो, अब हमने लगाया R three changes to R three minus R one and R two changes to R two minus R one and then now apply it. तो देखो यहां पर क्या किया, ये जीरो आ गया, ये भी जीरो आ गया, ये आर माइनस क्यू आ गया, ये पी माइनस आर आ गया, ये पी माइनस क्यू आ गया, ये क्यू माइनस आर आ गया, बराबर जीरो, ये आ गया। क्लियर। चलो अब वन के अबाउट क्या कर दो, एक्सपैंड कर दो। तो क्या मिला देखो, P Q plus R. Clear. यहां क्या आएगा देखो, वन के अबाउट कर रही हैं तो बस यही बचा, आगे तो ये जीरो हो जाएंगे। अगर हम इस डिटर्मिनेंट को एक्सपैंड करेंगे तो इसका मतलब वन ये रह जाएगा, ये वाला, इसके अबाउट हम एक्सपैंड कर देंगे, सिंपल सी बात है बच्चा, तो ये वाला टर्म मिल जाएगा। तो क्या मिलेगा देखो, R minus Q, Q minus R, P minus R, P minus Q आ गया। चलो अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें कंडीशन कुछ मिलेगी, और बराबर ये जीरो तो चल ही रहा है, बराबर जीरो ये तो चल ही रहा है। तो क्या मिला देखो, P plus Q plus R, ये ऐसे ही रखे रहो। क्लियर, समझदारी से। यहां देखो क्या मिल रहा है, आर माइनस, सॉरी क्या मिल रहा है देखो, P minus R, P minus Q minus Q minus R, R minus Q, यही आएगा। चलो इसका मतलब ये हुआ, ये हमें मिल गया। अब हम इसको सॉल्व करें, और ये बराबर जीरो बच्चा चल ही रहा है, क्यों? क्योंकि अगर डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होगा तो ये नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन प्रेजेंट नहीं करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि अब सॉल्यूशन हो सकता है इसका, देखो कैसे। तो यहां पर हमने बच्चा क्या किया, P plus Q plus R is done. अब यहां क्या किया देखो, अब इसका मल्टीप्लाई करो, तो मल्टीप्लाई करके इधर लिख लो क्या आ रहा है देखो, P square right minus P Q minus R P plus Q R, ये आ गया। यहां क्या आ रहा है देखो, माइनस यहां लगाओ पड़े ध्यान से, Q R minus Q square minus R square और प्लस क्यू आर, ये आ गया।
ये मिल गया हमें। और बराबर ये जीरो आइडेंटिटी मिल ही रही है, ये रखना मत भूलना, क्यों, अगर जीरो नहीं रखोगे तो इक्वेशन नहीं बनेगी, राइट। अब देखो बच्चा क्या आएगा यहां पर, तो हमने क्या किया यहां पर, अब इसको हम यहां आगे ले जाते हैं, तो P plus Q plus R and then further इसको लिखते हैं। अब देखो इस स्टेटमेंट को लिखो तो क्या मिला, देखो P square minus P Q minus R P plus Q R minus Q R plus Q square plus R square minus Q R बराबर जीरो, यही आ गया। अब क्या करेंगे यहां पर देखो, कोई घबराने की बात नहीं है, इजीली सॉल्व हो जाएगा। देखो तो क्या करें यहां, P plus Q plus R बराबर, अब देखो इस टर्म को सॉल्व करके हम क्या आने वाला है, देखो माइनस आर, देखो यहां पर minus Q R plus Q R, this cancel, clear है इतना बात। तो क्या बचा देखो, P square plus Q square plus R square minus P Q minus P Q minus P R minus P R और माइनस क्यू आर बराबर जीरो, ये मिल गया। अब देखो यहां पर, अब स्टेटमेंट हम थोड़ा सा चेक करते हैं कहां, अपनी ओरिजिनल प्रॉब्लम की तरफ। अगर मैं अपनी ओरिजिनल प्रॉब्लम पे जाता हूं तो अगर हम इसको देखें तो क्या दिया है, if the system has the non trivial solution, तो देखो यहां पर एक कंडीशन तो सब में आ गई है हमारी, कौन सी, P plus Q plus R बराबर जीरो, ये तो हमें मिल गया है। हमें क्या मिल गया है, थर्ड जो है P plus Q plus R तो मिल गया है, ये तो तुमने बता दिया है कि P plus Q plus R तो आ रहा है, ये जीरो के बराबर, ये तो ऑप्शन मैच कर गया। अब देखो दूसरा ऑप्शन कैसे मैच करेगा ये मैं करके दिखाता हूं। तो ये वाला तो अप्रोच मैच कर गया, P plus Q plus R बराबर जीरो, दिस कंडीशन सेटिस्फाइड। अब अगली कंडीशन कैसे सेटिस्फाइड होगी वो देखते हैं। तो यहां देखो बच्चे बड़े ध्यान से इस एक्सप्रेशन को देखो, तो ये क्या लिखा है देखो, P square plus Q square plus R square minus P Q minus P R minus Q R, यही है। अब अगर ऑप्शन को देखें तो उसमें पी क्यू आर में भी एक रिलेशन दिया हुआ है, इसका मतलब है इस एक्सप्रेशन को हमें पी क्यू आर में बदलना है। तो देखो एक, एक यहां पर टेक्निक्स इस्तेमाल करेंगे। पी क्यू आर में ये तभी बदल सकता है पी बराबर क्यू मिले और क्यू बराबर आर मिले, यही दिया गया है हमारे ऑप्शन में। तो एक कंडीशन तो होल्ड हो गई है, एक कंडीशन देखो यहां पर होल्ड हो गई बच्चे, ये देखो एक कंडीशन तो होल्ड है, लेकिन हमें दूसरी कंडीशन होल्ड करनी है, वो समझदारी है। तो देखो यहां पर समझदारी क्या लगाना है, यहां समझदारी क्या लगाओ कि इसमें हम क्या करें, इसको ऐसे लिख सकते हैं P minus Q का whole square, Q minus R का whole square and R minus Q का होल स्क्वायर, ऐसे लिखा जा सकता है। क्यों, कैसे? देखो इसको अगर हम ब्रेक करके देखें तो क्या मिलेगा। देखो यहां पर इसको हम ब्रेक कर रहे हैं तो ब्रेक करो, P square plus Q square minus two P Q plus Q square plus R square minus two Q R plus R square plus Q square minus two Q R, यही बचा। तो यहां पर अगर हम गौर से देखें तो हमें क्या मिल गया, देखो बच्चा यहां पर हमें मिल गया P two P square two Q square, right, और two R square minus two P Q minus two Q R minus two R P, यही मिल गया। यही आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पी पी सारे ऐड हो गए। अब क्या यहां से टू कॉमन निकाल लिया, क्या मिला P square plus Q square plus R square minus P Q minus Q R minus R P. तो इसकी जगह पर इसका मतलब ये हुआ हम क्या करते हैं, ये टू टाइम्स रख सकते हैं, रख सकते हैं कि नहीं रख सकते हैं? तो अब ये रख देते हैं इसकी जगह, तो क्या मिला देखो, तो हमारे पास आ गया P plus Q plus R बराबर, एक तो जीरो हो गया तो इसकी जगह ये रख दिया, जीरो वो भी हो जाएगा, Q minus are का whole square R minus P का होल स्क्वायर बराबर जीरो, और ये टू तो जीरो हो ही गया। तो यहां क्या मिला, P plus Q plus R बराबर P minus Q का whole square Q minus R का whole square R minus P का होल स्क्वायर, यही मिल गया हमें। और बराबर किसके आ गया, जीरो के आ गया। इसका मतलब अब कंपेयर किया जा सकता है और फाइनली आंसर को हम कर सकते हैं, वरना देखो ये ट्रिक रिक लगाने वाली बात इसमें सब नहीं लगेगा। तो यहां क्या मिला देखो, P plus Q plus R बराबर zero, clear, and P minus Q plus Q minus R plus R minus P का होल स्क्वायर बराबर जीरो। ये कंडीशन तभी होल्ड करेगी जब ये कंडीशन होल्ड करे और P बराबर Q बराबर R के बराबर हो। तो ऑप्शन क्या हो गया, अब आप लगा लीजिए, ये दिखाई दे रहा है सब यहां पर हमारा निकल आया, क्या निकल के आया बताइए, Then answer is C. तो समझ गए क्या? P plus Q plus R बराबर जीरो ये तभी होल्ड कर सकती है जब P बराबर Q बराबर R हो, मतलब P minus Q का whole square plus Q minus P का whole square plus R minus P का होल स्क्वायर। क्लियर है इतना बात? इसका मतलब कौन सा ऑप्शन सही हो गया? थर्ड ऑप्शन सही हो गया आंसर। क्लियर है इतना बात? तो घबराने की कोई बात नहीं है इन क्वेश्चन से भी कि कैसा भी आ जाए तो हम कर सकते हैं, बस हमें फंडामेंटल पता हो कि नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन के लिए क्या कंडीशन आती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब बढ़ेंगे। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन और लेंगे जो काफी टफ है, इसमें मैकेनिकल में पूछा गया है तो मैं वो करूंगा पहले। चलिए ये देखते हैं क्या है। यहां देखो तो set of equation, the set of equation x plus y plus z बराबर वन क्या दिया गया है। तो यहां पर देखो थोड़ी हम थ्योरी समझा देते हैं। पहले हमने आपको पढ़ाया है कि ए एक्स बराबर बी टाइप, क्लियर, और ये कैसी कंडीशन है? नॉन होमोजीनियस कंडीशन है। क्लियर है? ये मैंने आपको बताया हुआ है और मैंने आपको बताया इसमें तीन तरह की कंडीशन होल्ड करती हैं। क्लियर? वो कंडीशंस क्या होती हैं, यहां देखो एक कंडीशन, इसके बाद यहां देखो एक कंडीशन ये हुई, दूसरी कंडीशन, क्लियर, और एक तीसरी कंडीशन। ये तीन कंडीशन पढ़ी थी हमने। क्या क्या था तीनों कंडीशन, देखो हम आपको रिकॉल कराते हैं एक बार। सबसे पहले हमने पढ़ा था यूनिक सॉल्यूशन, और यूनिक क्या था, आर ए बराबर आर सी बराबर एन, यही पढ़ा था हमने। क्या जाना था कि अगर ए एक्स बराबर बी हो तो रैंक ए बराबर रैंक सी बराबर नंबर ऑफ वेरिएबल के। इसके बाद हमने इनफाइनाइट सॉल्यूशन क्या पढ़ा था, इनफाइनाइट सॉल्यूशन पढ़ा था आर ए बराबर R C less than number of variable. इसके अलावा हमने पढ़ा था नो सॉल्यूशन। नो सॉल्यूशन क्या था, R A is not equal to R C. Clear है इतना बात? तो ये सारी कंडीशंस हम पढ़ चुके हैं। अब इन्हीं का हमें अप्लाई करना है, तो एप्लीकेशन पार्ट समझना है कि कैसे how to apply the this problem. तो यहां पर देखो उसने पूछा है कि अगर ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन देता है, इसका मतलब अगर इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा बच्चे तो ये कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए।
और अगर ये कंडीशन फुलफिल होगी इसका मतलब ए की वैल्यू कुछ आएगा, तभी ये कंडीशन फुलफिल होगी, तभी उसने ए पूछा हुआ है। तो यहां पर हम सबसे पहले सी को डिनोट कर लेते हैं। ये हमारा ऑग्यूमेंटेड मैट्रिक्स है, मैं डायरेक्ट बना रहा हूं, यही बनाना बताया है। तो सी क्या होगा ए एक्स और बी में, यहां देखो लिख लेते हैं पूरा बाकायदा। तो पहला क्या है, one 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 one, A minus A three five five minus three A six, ये करना है। क्लियर है? और ये कह रहा है ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन देता है। ये क्या करता है, ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। और अगर इनफाइनाइट सॉल्यूशन है तो ए की वैल्यू बताओ भाई क्या होगा। इसका मतलब यहां पर कंडीशन ये फुलफिल हो रही होगी, मतलब हमें रैंक इसकी पक्का दो हो रही होगी या एक हो रही होगी, तो हमें number of non zero rows बनाना होगा। तो यहां देखो अब ध्यान से, ए की वैल्यू पूछी है, अब यहां समझते हैं हमें नंबर ऑफ रोज से ही रैंक निकाल पाएंगे। तो यहां पर हम क्या करें, the step one is, step one is make the rows zero. तभी तो हम क्या कंसल्ट कर पाएंगे, रैंक निकाल पाएंगे, क्योंकि रैंक क्या होती है, नॉन जीरो। पहले तो जीरो बनाना पड़ेगा तब तो नॉन जीरो पता करेंगे। तो यहां पर अब हम देखते हैं कैसे पता करना है। तो यहां देखो सबसे पहले पहला फंडामेंटल लगाते हैं, क्या हमने लगाया, देखो क्या, ये आर वन है बच्चा और ये are to है बच्चा और ये आर थ्री है। तो हमने क्या लगाया, R two changes to R two minus A R one, ये पहले लगाएंगे। क्लियर है? एंड दूसरे में लगाएंगे हम R three changes to R three changes to R three minus five R one. ये तो ये दो हम लगा के देख लेते हैं क्या आ रहा है। तो चलो देखो अब सी मैट्रिक्स क्या बन के आएगी। यहां पर हम दो को पहले चेंज करेंगे, तो यहां देखो आराम से चेंज करते हैं। R two, R two minus A R one, तो are to कितना है, ए माइनस ए कितना हो गया, जीरो। क्लियर? फिर क्या है देखो माइनस ए माइनस ए क्या हो गया, माइनस टू ए। क्लियर? आगे देखो क्या है, थ्री माइनस ए। क्लियर है इतना बात? ये तुम्हारे सामने सारी चीजें आती जा रही हैं। अगला देखो क्या आएगा, फाइव माइनस ए। क्लियर? अब करो फाइव माइनस फाइव। क्लियर? अब करो यहां पर minus three minus five. Clear? अब करो ए माइनस फाइव।
क्लियर? अब करो six minus one, six minus five, ये हमने दो एक्सप्रेशन तो लगा दिए बच्चे और हमारा काम बन भी गया कि दो जीरो तो कुछ मिला हमें। ये आर वन है, ये are to है, ये आर थ्री है। क्लियर है इतना बात? ये हमने दो एक्सप्रेशन लगाए कि R two changes to R two minus A R one and R three changes to R three minus five R one. Clear है इतना बात? और ये आ गया। अब हम क्या करेंगे, अब देखो यहां पर मेक जीरो बनाना है हमें, तो अगेन एलिमिनेटेड, अगेन करते हैं using operation, using operation R three changes to, changes to A R three minus four R two. अब ये बेटा थोड़ा दिमाग लगाने की बात है कि यही क्यों यूज किया। हमें दिखाई दे रहा है कि हमें इसमें फोर टाइम चाहिए, राइट? अगर फोर टाइम मिल जाएगा तो हमारा काम बन जाएगा, सब जीरो हो रहा है। तो यहां देखो हम लगा देते हैं यहां पर ये रूल और नई मैट्रिक्स बना लेते हैं। तो देखो यहां पर क्या आएगा, C matrix, again is the elimination and this and this. Clear? अब देखो यहां पर क्या एलिमिनेशन हुआ, हमने क्या एलिमिनेशन लगाया है, हमने एलिमिनेशन लगाया है कि आर थ्री चेंज करो A R three minus four R two से। तो यहां देखो अब चेंज करो zero minus zero zero, clear? यहां चेंज करो, यहां देखो यहां रखो माइनस एट है और ये क्या बनेगा प्लस एट है, जीरो। क्लियर? आगे ले जाओ ए माइनस फाइव, अगर नहीं कर पा रहे हो तो do it यहां पर। देखो यहां पर क्या है, A, A minus five, clear, minus four, three minus A, कितना आ रहा है लिख लो यहां पर। देखो A square minus five A minus twelve minus twelve, sorry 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 sorry, यहां पर माइनस लगाओ तो यहां पर कितना आया ट्वेल्व माइनस फोर ए, इसको सॉल्व करो A square minus A minus twelve, तो ये बच गया A square minus A minus twelve. Clear बच्चा? अब देखो अब क्या करना है, अब वो कह रहा है वन में करना है तो वन में लगा दो, यहां पर इसको हटा देंगे फिर बाद में। तो देखो यहां पर one, clear, minus R three ये आ गया फोर, तो ये A into one minus four, four into R two, R two is five minus A, तो कितना आया A minus twenty minus plus four A, तो कितना मिल गया five A minus twenty. Is a typical question, हो सकता है तुम्हारा वहां पर दिमाग ना करे इतने जल्दी काम। तो ये मिल गया फाइव ए माइनस ट्वेंटी। अब देखो यहां पर क्या आया जीरो माइनस टू ए, बदल गई हमारी पूरी लाइन और इक्वेशन सॉल्व हो गया। तो देखो क्या आएगा बच्चा, अब हम कंसल्ट करेंगे तो क्या बोला है इसने, इसने बोला है कि ये जो है क्या कर रहा है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन दे रहा है, और अगर ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन देगा इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ आइदर इस थिंग और दिस थिंग को जीरो होना पड़ेगा। अगर ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन देगा, ऐसे सोचो, अगर ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन देगा तो आर ए बराबर आर सी को less than number of variable के होना होगा। इसका मतलब ये हुआ that set is by a logic के a square minus a minus twelve को जीरो होना होगा और फाइव ए माइनस ट्वेंटी को भी जीरो होना होगा। अगर ये दोनों जीरो हो गए तो हमें ए की वैल्यू पता चल जाएगी, और वो ए की वैल्यू अगर मैं यहां पर रख दूं तो मेरे लिए ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन का केस बन जाएगा। तो वही तो पूछा गया है। तो देखो यहां पर क्या करें बच्चे, अब हम a square minus a minus twelve बराबर जीरो, तो a square minus four a minus five a, ऐसे कर लो ज्यादा बेहतर है, देखो कैसे, minus four a plus three a minus twelve बराबर zero. This is the first presentation, ये वाला रूट्स का। तो यहां क्या मिला, a, a minus four plus three a minus four बराबर जीरो, यही होगा। तो क्या आया देखो, ए बराबर माइनस थ्री, ए बराबर फोर। क्लियर है इतना बात? तो ए मिल गया फोर। अब देखते हैं इसमें कॉमन निकालना है हमें, अब इसके लिए सॉल्व करो। तो यहां देखो क्या सॉल्व करके मिलेगा, अगला आ रहा है फाइव ए माइनस ट्वेंटी। अब ये सॉल्व करना है हमें, तो फाइव ए माइनस ट्वेंटी क्या आया देखो, यहां से तो ए बराबर फोर मिल गया और ए बराबर माइनस थ्री, तो कॉमन निकालना है बराबर जीरो। यहाँ दिखाई दे रहा है क्या मिल गया हमें यहाँ पर, हमें यहाँ पर मिल गया फाइव ए माइनस फोर बराबर जीरो, तो ए बराबर फोर। तो दोनों में कॉमन क्या है, ए बराबर फोर। चलो अब इस मैट्रिक्स पर नजर डालो, यहां देखो अभी तुम्हारे सामने ही दिखा देता हूं। तो इस मैट्रिक्स पे नजर डालो और इस मैट्रिक्स को ऐसे लिखो, फिर से देखो अभी विजुलाइज हो जाएगा। तो one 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 zero minus two a three minus a five minus a, clear, zero zero a square minus a minus twelve, और यहां क्या आ गया, यहां आ गया फाइव ए माइनस ट्वेंटी, यही आ रहा है। अब देखो अगर फोर रख दें हम, ए बराबर अगर फोर रख दें, रख के देखो, मतलब ऐसा नहीं कि रट लिया। यहां देखो ए बराबर फोर रख दो इस मैट्रिक्स में, तो क्या मिला देखो one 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 zero minus two A three minus A five minus A zero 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 और ये जीरो। इसका मतलब यहां क्या हुआ, रैंक ए, ए बराबर हमने यहां भी फोर रख दिया तो यहां भी जीरो हो गया, और ए बराबर फोर रखा तो यहां भी जीरो हो गया। देखो यहां पर ए बराबर फोर रखो, ए स्क्वायर मतलब फोर स्क्वायर सोलह और ये भी सोलह, तो सोलह माइनस सोलह जीरो हो गया, और यहां रखा तो ये भी ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी जीरो हो गया। दैट्स इट कि ये कंप्लीटली एग्री हो गया कि रैंक ए इसकी टू होगी, रैंक सी इसकी टू होगी, एन बराबर थ्री होगा। This case is a infinite solution, this case is a infinite solution, that's it. और ए बराबर किसके लिए, फोर के लिए, इज द आंसर। कर ले जाएंगे। चलिए देखते हैं तो क्या आंसर आया। ए बराबर फोर, कॉमन निकाल लिया हमने। देखो आंसर क्या कर रहा है, तुमको गलत डायरेक्शन में भी लेके जा रहा है कि भाई तीन भी दे रहा, नहीं फोर इज अ कॉमन। अगर मैं थ्री ले लूं तो दूसरी जगह नहीं रखा जाएगा, और दोनों इक्वेशन में कॉमन एक ही चीज मिल रही है फोर, तो कर ले जाओगे ये भी। चलो आगे बढ़ेंगे अब हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ। चलो ये देख लेते हैं, ये भी आसान है, कुछ नहीं करना है इसमें। देखो consider the following linear system, ये लीनियर सिस्टम है तो सी बना लो डायरेक्ट। तो जब मैंने सी बनाया तो क्या बन के आ रहा है देखो, one two minus three A two three three B five nine minus six C, यही है। तो हम देखो यहां पर क्या लगाएंगे, एलिमिनेशन। हमें क्या पता करना है इसमें, कंसिस्टेंसी पता करना है। तो दैट्स इज द कंसिस्टेंसी. क्या मतलब हुआ यहां देखो, कंसिस्टेंट का मतलब क्या होता है, कंसिस्टेंट मींस या तो यूनिक होगा या इन्फानाइट होगा। दोनों केस में रैंक ए बराबर किसके होगी, रैंक सी की होगी। अगर इन्फानाइट होगा तो less than number of variable हो जाएगी, लेकिन ये कंफर्म है कि रैंक ए और सी की बराबर होगी। अगर यूनिक आएगा तो थ्री थ्री होगी, और अगर इन्फानाइट आएगा तो ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है। क्लियर है? तो चलो इसको करते हैं। तो देखो क्या करें, यूजिंग, यूजिंग एलिमिनेशन। तो क्या एलिमिनेशन लगाएं, देखो तुम खुद भी लगा सकते हो या मेरे वाले लगा सकते हो, देख के अपने लगाओगे तो ज्यादा अच्छा है। क्या चेंज करना है, देखो यहां पर हम क्या करें, हम कर रहे हैं R two change to, clear, R two change करूंगा मैं R two minus two R one, clear. और फिर मैं आर थ्री चेंज करूंगा, मैं जीरो बनाना है मेरे को, आर थ्री चेंज करूंगा मैं R three minus five R one, ये चेंज करूंगा, राइट। ये एलिमिनेशन लगा रहा हूं मैं। क्यों, क्यों लगा रहा हूं, ये बिल्कुल सिंपल सी बात है, बिकॉज क्योंकि हम रैंक पर जिक्र करना चाहते हैं, क्योंकि जब तक रैंक नहीं आएगी, और रैंक क्या है, number of non zero rows, ये तो चलो करते हैं। अब यहां पर देखो लगाते हैं, तो C बराबर क्या आएगा, देखो C बराबर क्या मिला, R two minus two R one, तो आर टू कितना, टू माइनस टू इज जीरो, मैं जीरो बना रहा हूं बस, three minus four minus one, यहां क्या मिला थ्री नाइन, तो कितना हो गया थ्री प्लस नाइन, राइट। और यहां पर इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं क्योंकि अच्छे से टाइम मिल जाएगा यहां देखने को। ये मिल गया b minus two a, clear. आगे बढ़ते हैं, अब देखो ये एलिमिनेशन लगा दो, यहां भी जीरो आ रहा है, यहां क्या आ रहा है देखो nine minus nine minus ten is the minus one मिल रहा है, यहां माइनस सिक्स और प्लस फिफ्टीन नाइन मिल रहा है, मिल रहा है नाइन। फिर क्या हुआ देखो यहां पर c माइनस फाइव ए मिल रहा है, a minus three two one, this is my R one, this is my R two and this is my R three. अभी भी रैंक नहीं निकाल सकते हैं, अब कैसे निकालें, दोनों को ऐड कर दो, तो ऐड कर दो बच्चे, R two change to R two plus R three, देखो क्या मिलेगा, सब कुछ जीरो हो रहा है, यहां देखो क्या मिल गया, जीरो जीरो जीरो। अब यहां जोड़ लो क्या है देखो, c minus five a minus minus कर दो, minus b plus two a, तो कितना मिल गया, c minus b plus three a minus का, क्लियर? बराबर ये आ गया। तो अब इसको ऐसे लिख लो, तो क्या मिला देखो, c minus b minus three a, यहां क्या मिला b माइनस टू ए, यहां क्या मिला a minus three nine two minus one one zero. अब कुछ नहीं करना बच्चा, हो गया। हमें कंसिस्टेंसी चाहिए, तो कंसिस्टेंसी के लिए क्या करें हम, यहां देखो, if system is consistent then c minus b minus three a बराबर जीरो, पॉजिटिव कर दो, three a plus b minus c बराबर जीरो, दिस द आंसर। क्यों? अगर मैं इसकी जगह ये रख दूं तो यहां देखो इस मैट्रिक्स की रैंक कितनी, टू, और यहां जीरो रख दूं तो टू, इसका मतलब ये सिस्टम कैसा है, कंसिस्टेंट है। अगर नो सॉल्यूशन होता तो क्या हो जाता, इनकंसिस्टेंट हो जाता। तो आंसर क्या मिल गया, बी। आंसर क्या आ गया, बी। क्लियर है इतना बात? तो हमेशा याद रखो, अगर सिस्टम कंसिस्टेंट है तो हमेशा क्या होगा, दो ही तरह के सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेंगे, one is unique and other is infinite. और अगर इनकंसिस्टेंट हुआ तो हमें सिर्फ नो सॉल्यूशन का केस मिलेगा, जहां पर रैंक बराबर नहीं होगी, और यहां दोनों में रैंक इस तरह का होगा, मतलब बराबर होगा। क्लियर है इतना बात? तो अगर सिस्टम के कंसिस्टेंस की कहानी भी आ जाए तो तुम सब कर लोगे। ये देखो हमने एक्सप्रेशन लगा के हमने एलिमिनेशन लगाया और आंसर निकल आया। कोई आंसर निकालने में दिक्कत आई आप लोगों को? आप बताओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लें। तो होपफुली आप ये चार क्वेश्चन तो समझ गए, तीन चार जो भी हुए हैं, राइट। अब हम देखते हैं कुछ सिंपल क्वेश्चन बचे हैं बस, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन नहीं बचा हुआ है, तो कुछ सिंपल क्वेश्चंस को और करेंगे, राइट। चल देखते हैं क्या पूछा गया है। देखो, for the set of the equation, हमने जितने टफ क्वेश्चन थे हमने सब देख लिए। अब हम देखेंगे कुछ सिंपल क्वेश्चन दो तीन बचे हैं। हमने जितने एलिमिनेशन के क्वेश्चन थे हमने अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस देख लिए। हमने सबसे पहले क्या देखा, सबसे पहले हमने देखा कि भाई ए एक्स बराबर जीरो है, इनके सोल्यूशन नहीं मिलेंगे तुमको मार्केट में भी, बहुत मुश्किल हो जाएगा, वो उल्टी सीधी बातें करके लिख दिए होंगे सोल्यूशन। तो यहां देखो आपको कुछ नहीं करना है, अगर नॉन ट्रिवियल आए तो इस तरह का क्वेश्चन भी देख लिया आपने। अगर आपके पास बच्चा इस तरह का केस आ जाए भाई टिपिकल बहुत ज्यादा, जिसमें भयंकर एलिमिनेशन राउंड लग रही हैं कि भाई कैसे करना है यहां पर, ऐसा भी आ जाए तो ए एक्स बराबर बी कंडीशन है, वही सब कॉमन रूट निकाल दिया हमने, ये भी आ गया। तीसरा हमने ये देखा बच्चे कि हमने ये वाली कंडीशन कि ए एक्स बराबर जीरो के लिए कंसिस्टेंसी क्या है, उसके लिए भी हमने देख लिया। इसके बाद हमने क्या किया, अब हम आ गए चौथे नंबर के क्वेश्चन पे, पांचवें पे, राइट। अब हम यहां पर बहुत सिंपल क्वेश्चन है और बहुत इजीली सॉल्व कर लेंगे, देखना अगर हमने ये सारे सीख लिए तो। यहां देखो क्या पूछा गया है, पहले समझते हैं। For the set of the equation चार वेरिएबल है, कितने वेरिएबल? चार वेरिएबल। एक एक बात को हो सकता है कोई चीज तुम प्रॉब्लम्स में ज्यादा समझ पाओ रेदर देन हमने जो थ्योरी पढ़ाई है, ऐसा होता है बच्चों के साथ। और यहां पर क्या है, फोर वेरिएबल है और कंडीशन ए एक्स बराबर बी की है। क्या पूछा है कि भाई ये कैसे सॉल्यूशन देगा, ट्रिवियल देगा, नॉन ट्रिवियल देगा। मैं सारी चीजों की मतलब बताता हूं आपको, इसमें क्या क्या लिखा हुआ है, देखो यहां पर बहुत ध्यान से। तो सबसे पहले बच्चा मैं क्या बना लूं, यहां पर मैं सी बना लूं, that's a means augmented matrix, this is called a augmented matrix, ये बना लूं मैं, राइट। तो सी कैसे बनेगा, देखो सी बन गया, कैसे, यहां बना लिया मैंने, क्या आया देखो one two one four two three six three twelve six, this is R one, this is R two. तो यहां पर रैंक निकालना पड़ेगा, तो रैंक क्या होती है, number of non zero rows, ये ए है, ये सी है। तो हम इसमें एलिमिनेशन लगाएं यूजिंग, देखते हैं भाई क्या आ रहा है, एलिमिनेशन क्या कर दें हम, R two changes to R two minus three R one, ये कर सकते हैं हम, तो लगा देते हैं एलिमिनेशन। तो क्या बना देखो यहां पर, सी बराबर क्या आया, यहां देखो सी बराबर मिला थ्री माइनस थ्री जीरो, यहां मिला सिक्स माइनस सिक्स जीरो, यहां मिला थ्री माइनस थ्री जीरो, यहां मिला ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व जीरो, यहां मिला जीरो, कुछ मिल ही नहीं रहा भाई, आ गया हमारा। अब देखो, अब कंसल्ट करो, तो कंसल्ट कर लो, तो यहां देखो इसकी रैंक क्या, यहां देखो इसकी रैंक क्या टू, ए की रैंक क्या बच्चा टू, सी की रैंक क्या, अब सी की रैंक निकाल लो, सी की रैंक क्या, ए की रैंक वन और सी की रैंक भी क्या one. Number of non zero rows ही तो काउंट कर लिए, और number of non zero rows तो एक ही है।
इसमें तो डिटर्मिनेंट से तो रैंक निकाल नहीं सकते, वो थ्री क्रॉस थ्री या टू क्रॉस टू या फोर क्रॉस फोर में चल सकता है, हमने रैंक में समझाया है, यहां तो हमें एलिमिनेशन ही करना पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ इसकी रैंक वन है, तो क्या हुआ देखो, रैंक ए बराबर वन, रैंक सी बराबर वन, सब लिख लो भाई, फिर कंक्लूजन पे पहुंच जाओ। फोर, तो क्या बना, आर ए बराबर R C less than number of variable. तो कैसा सॉल्यूशन होगा, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन, यही होगा। और इनफाइनाइट से ज्यादा वो क्या होगा, multiple non trivial solution exist, बहुत सारे इनफाइनाइट सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेंगे, ए एक्स बराबर जीरो पर भी करेगा। क्यों? क्योंकि इसमें रैंक जीरो ही हो गई, एक ही एक ही इंडिपेंडेंट वेक्टर है ओनली, चार वेरिएबल के बीच में। तो यहां पर क्या हो गया, मल्टीपल नॉन ट्रिवियल, यही होता है हमारा इनफाइनाइट सॉल्यूशन का केस। तो ऑप्शन डी आ गया। बताओ भाई क्या दिक्कत थी इसमें भी आपको? कोई दिक्कत नहीं, जैसा थ्योरी पूछा गया वैसे ही हम लगाते चले गए। क्लियर है इतना बात? तो कर ले जाएंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। चलिए इसको देख लेते हैं क्या है। यहां देखिए, the system of linear equation ये दिया गया है, कोई बात नहीं। यहां देखो सी लिख लो, सी क्या है, यहां देखो two one three A three zero one B one two five C, यही है। अब यहां पर इनको बदल दो, ये कितने लिखे हुए हैं, ये लिखे हुए हैं फाइव माइनस फोर फोर्टी, यही है। चलो यहां से करते हैं तो क्या बना देखो, दिस इज आर वन. यही पता करना है सिंपल कि ये यूनिक देगा या इन्फानाइट देगा या नो सोल्यूशन देगा। तो केस क्या है देखो, यहां पर हम क्या कर रहे हैं, are to change करेंगे, और are to change कैसे होगी देखो यहां पर two R two minus three R one, clear. फिर फिर क्या करेंगे, फिर देखेंगे बाद में, पहले अभी यही हम लगा देते हैं। तो सी देखो क्या बन रहा है, यहां देखो ध्यान से, तो ये चेंज कर रहे हैं, तो यहाँ सिक्स माइनस सिक्स जीरो, यहाँ देखो जीरो माइनस तो माइनस थ्री, यहाँ क्या आया देखो two minus nine minus seven, यही मिला।
माइनस सेवन मिल गया, देख लो, टू माइनस थ्री मतलब नाइन माइनस सेवन। अब यहां देखो यहां कितना मिलेगा, तो यहां कर लो minus four into two minus three into five, तो माइनस एट माइनस तेईस, ये आ गया माइनस तेईस। यहाँ क्या आप देखो, यहाँ पर ऐसे ही लिख लो, ये आ गया, क्लियर है। अब देखो अब क्या लगाएं, अब हमें क्या करना है, यहाँ टू टाइम्स कर दें, राइट, यहाँ टू टाइम्स कर दें, तो देखो यहाँ पर आर वन से कर देते हैं, तो क्या करा, आर थ्री चेंजेस टू, यहां ध्यान से देखो, two R three minus R one. चलो सी देखो क्या आ रहा है इस एलिमिनेशन के थ्रू, हो सकता इजीली समझ जाओगे। तो यहां देखो टू माइनस टू, ये जीरो था, ये जीरो था, ये माइनस थ्री था, ये माइनस सेवन था, ये माइनस ट्वेंटी थ्री था, ये टू था, ये वन था, ये थ्री था, ये फाइव था। आप कर रहे हैं देखो ये मिला four, four minus one three, clear. यहां क्या आया दस माइनस तीन सात, यहां क्या मिला देखो अट्ठाईस माइनस पांच तेईस, अट्ठाईस माइनस पांच तेईस। इसका मतलब ये हुआ ये मैट्रिक्स पहुंचा दी हमने। कैसे देखो, पूछा क्या था, पूछा तो यही था भाई, इसमें देखो क्या पूछा है, इसमें यही तो पूछा है कि the system of the linear equation. तो सिंपल है, समझने की भी बात नहीं है कि ये तुमको समझा चुका हूं कि ए एक्स बराबर बी में तीन तरह के सॉल्यूशन बनेंगे, यूनिक, इनफाइनाइट एंड नो, यही तो कंडीशन है। तो वो पूछ रहा है कैसे भाई, <coughs> तो कंडीशन क्या है देखो, ए की रैंक बराबर सी की रैंक बराबर एन, ए की रैंक बराबर सी की रैंक बराबर एन, ए की रैंक is not equal C की रैंक। अब क्या करें भाई, दो एलिमिनेशन तो हमने कर दिए यहां पर, अब क्या करें देखो, अब हम क्या करें, using third elimination, using third elimination. तो थर्ड एलिमिनेशन में क्या करें देखो, this is R two, this is R three, this is R one. हमने पहला एलिमिनेशन क्या लगाया, पहला एलिमिनेशन लगाया कि R two changes to two R three minus three R one, दूसरा लगाया R three changes to two R three minus R one. अब क्या लगाएं, अब लगाते हैं R three changes to R two plus R three, इन दोनों को ऐड कर दो। तो दोनों को ऐड किया तो क्या मिला देखो, the complete matrix in fulfil zero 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 zero, ये मिला zero minus three minus seven minus twenty three two one three five. हमने एलिमिनेशन के थ्रू सबको जीरो कर दिया। देखो एक पूरी रो को, कर दिया कि नहीं कर दिया? इसका मतलब अब कंसिस्ट, अब यहां पर हम कंसल्ट कर सकते हैं, तो कंसल्ट कर लो, गिन लो। तो यहां पर गिन लो भाई, रैंक ए की, रैंक सी की, ए की बताओ बच्चा क्या यहां पर दिखाई दे रहा है, रैंक ए कितनी, टू। क्यों? क्योंकि यहां पर number of non zero rows is two, right. दूसरा लगाया हमने रैंक सी की, रैंक सी की भी टू, क्यों? क्योंकि सी के अंदर भी यही आ रहा है पूरा मैट्रिक्स, ये वाला, ये मिल गया। रैंक ए की भी टू, रैंक सी की भी टू और नंबर ऑफ वेरिएबल थ्री। तो कंडीशन क्या बनी? आर ए बराबर R C less than number of variable is the second condition. This is called the infinite number of solution. This is the B option is right and other is wrong. तुम्हारे सामने दिख रहा है, क्लियर है? अब एलिमिनेशन तो तुम्हें ये सीखना पड़ेगा, ये प्रैक्टिस पे डिपेंड करेगा। हो सकता है कोई नया क्वेश्चन आ जाए तो हमको भी टाइम लग जाए थोड़ा सोचने समझने में, तो इस, इसके लिए घबराने की कोई बात नहीं है। Make practice, practice, practice. R A बराबर R C less than number of variable, this is called a infinite number of solution. सारे क्वेश्चन हमने कर लिए, क्लियर है बात? इतना कोई भी क्वेश्चन नहीं रहा। तो अब इसमें हमने क्या देखा, कितना भी टिपिकल क्वेश्चन आ जाए, हमारे पास तीन फंडामेंटल हैं। सबसे पहले रैंक ए बराबर रैंक सी बराबर number of variable, this is the unique solution. Rank A बराबर rank C less than number of variable, this is called infinite solution. और rank A is not equal to rank C, this is the no solution. This case is a non homogeneous equation. लेकिन अगर पूछे वो क्वेश्चन में कि the system should be consistent, कि सिस्टम भैया कंसिस्टेंट है, तो हमेशा क्या होगा, दो ही तरह के सॉल्यूशन बनेंगे कंसिस्टेंसी में। कौन कौन से? यूनिक सॉल्यूशन और इन्फिनाइट सॉल्यूशन। तो यूनिक की कंडीशन क्या है, आर ए बराबर आर सी। दोनों केस में आर ए बराबर आर सी है। सॉल्यूशन वो तभी देगा जब ए मैट्रिक्स की रैंक और सी मैट्रिक्स की रैंक बराबर होगी। दोनों केस में सॉल्यूशन है, एक में यूनिक है, एक में इन्फिनाइट है। अगर बराबर एन के है तो इन्फिनाइट यूनिक है, और लेस एन है, नंबर ऑफ वेरिएबल से कम हो गई रैंक, जब कम हो गई तो इसका मतलब इन्फिनाइट है, और बराबर नहीं आएगी तो हमेशा नो सॉल्यूशन। ये भी हमने केस काफी देख लिए। इतना बात तो ये हो गई। दूसरी बात रहती है अब कि अगर ए एक्स बराबर जीरो है तब तो ट्रिवियल सॉल्यूशन क्या कहलाता है, unique solution, non non trivial solution, infinite solution. वहां पर जीरो कोई इफेक्ट नहीं डाल रहा है ए और एक्स पर, इसका मतलब यहां पर नो सॉल्यूशन का कोई केस ही नहीं बनेगा। क्लियर इतना बात? और यहां पर कैसे चेक करेंगे कि रैंक के बराबर रैंक सी, दैट्स मींस कि नंबर ऑफ वेरिएबल के बराबर रैंक आ रही है। इसका मतलब इसको थ्री क्रॉस थ्री के मैट्रिक्स से भी जुड़ा हुआ है इसका रिलेशन, क्योंकि थ्री क्रॉस फोर में तो मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकाल नहीं पाओगे, लेकिन एक्स बराबर जीरो में हम डिटर्मिनेंट से भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहां पर थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है या टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स हो, मतलब स्क्वायर मैट्रिक्स हो, एन क्रॉस एन की भी हो चलेगी, एम क्रॉस एन ना हो कि एम रोज कुछ अलग है, एन रोज कॉलम्स कुछ अलग है, दोनों बराबर हो, या तो एम क्रॉस एम हो या एन क्रॉस एन हो। समझ गए इतनी बात? तो यहां पे हम डिटर्मिनेंट से निकाल लेते हैं, तो डिटर्मिनेंट ए बराबर अगर जीरो कर दिया तो कंडीशन कुछ और है, लेकिन अगर डिटर्मिनेंट बराबर नहीं आ रहा है इसका मतलब क्या हुआ, तीनों इंडिपेंडेंट प्लेन है, तीनों इंडिपेंडेंट प्लेन है मतलब रैंक क्या तीन, number of non zero rows कितनी तीन, रैंक ऑफ मैट्रिक्स कितनी नंबर ऑफ वेरिएबल के बराबर। लेकिन जब इन्फिनाइट सॉल्यूशन है तब क्या देखा हमने, तब हमने देखा कि डिटर्मिनेंट जो है जीरो हो रहा है, रैंक नंबर ऑफ वेरिएबल से कम हो रही है, तो ये नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन हो गया। एक ट्रिवियल है एक नॉन ट्रिवियल। ट्रिवियल मतलब always gives the zero comma zero comma zero solution, ये भी बताया है मैंने आपको। नॉन ट्रिवियल में क्या इन्फिनाइट सॉल्यूशन कुछ भी हो सकते हैं, मैनी सॉल्यूशंस आर पॉसिबल। तो हमने दोनों केस देख लिए और बहुत अच्छे से समझ लिए, मोर देन सफिशिएंट हमने आपको क्वेश्चंस करा दिए, problem solving करा दी। The next topic is a eigen value and eigen vector, the both are related, हम साथ में ही पढ़ेंगे दोनों। इस पे हम बहुत सारे ढेर सारे क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चंस के अलावा इसमें हम बहुत सारी टेक्निक्स, शॉर्टकट, पॉलिनोमियल के रूट कैसे निकालें जल्दी से, किसी भी थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स की तुरंत पॉलिनोमियल कैसे लिखें सेकंड्स में, टू क्रॉस टू की कैसे लिखें सेकंड्स में, बहुत सारे इसमें बहुत सारे मतलब आप ऐसा समझ लीजिए 90% क्वेश्चन सॉल्व इन ट्रिक्स, आप ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं। एक दो क्वेश्चन होंगे जिनमें आपको ट्रिक नहीं लगेगी, जिनमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ जाएगा। तो हम हम शॉर्ट भी देखेंगे और प्रोसेस भी देखेंगे, दोनों चीजें देखेंगे, जिससे कि टाइम कंज्यूम भी हो हमारा, क्योंकि GATE में अगर समय तुम्हारे पास सारे क्वेश्चन तुम्हें आ रहे हैं तो समय भी चाहिए आपको करने के लिए, तो समय तुम्हारा क्या हो जाए, रिड्यूस्ड हो जाए, उस चीज को भी देखेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक में हम आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर के साथ मिलेंगे। तब तक मैं आपसे विदा लेता हूं। Bye bye, take care, thank you.